Hello friends, RSSB के लिए डिक्टेशन नंबर 128 स्टार्ट होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। पेशे के बदलने या चयन करने के कुछ के कारण मजबूरी है तो कुछ शौक और महत्वाकांक्षा। स्टॉप। मजबूरी वहाँ नज़र आती है कॉमा जहाँ किसान की ज़मीन का बेटों के बीच बंटवारा होने से हिस्से में कम ज़मीन अभी शुरू हुई जिस पर परिवार का गुजारा होना मुश्किल नज़र आने लगता है। स्टॉप। गाँवों से किसान के बेटों ने शहरों का रुख किया और नए पेशे के चयन की बात सोची। स्टॉप। इसी तरह दस्तकारी के क्षेत्र में कॉमा कुम्हारगिरी कॉमा लोहारगिरी कॉमा चर्मदातकारी या ऐसे ही अन्य क्षेत्र में पुरानापन आने से आय के स्रोत घटे तो परिवार के युवा सदस्यों में नए पेशे की ओर रुख किया। स्टॉप। नौकरी पेशा लोगों के पुत्र पुत्रियों ने नौकरी पाना दुर्लभ देख टेक्निकल एजुकेशन से संबद्ध पेशे का चयन करना आरंभ कर दिया। स्टॉप। इस तरह से धीरे धीरे पेशा चयन में बदलाव नज़र आने लगा। स्टॉप। अब वह ज़मीन बहुत पीछे छूट चुका है कॉमा जबकि पढ़ाई लिखाई का मकसद सिर्फ नौकरी पाना समझा जाता था। स्टॉप। उस ज़माने में अंग्रेज़ों ने जो शिक्षा नीति बनाई थी उसमें भारतीयों को क्लर्क बनाना मुख्य उद्देश्य था। स्टॉप। क्लर्क न बन जाने की अवस्था में नौजवान पुलिस और सेना की नौकरी में जाना पसंद करते थे। स्टॉप। उस ज़माने में पढ़े लिखे लोग कम मिलते थे कॉमा इसलिए पढ़ लिख कर स्कूल कॉलेज से निकलने वाले हर नौजवान को नौकरी मिल जाती थी। स्टॉप। उस ज़माने में पेशे का चयन का एकमात्र आधार था अंग्रेज़ सरकार की नौकरी करना। स्टॉप। देश आज़ाद हुआ। स्टॉप। शिक्षा का मूलभूत ढांचा बदला। स्टॉप। शिक्षा नीतियों में सुधार हुआ। स्टॉप। स्कूली शिक्षा के साथ दस्तकारियाँ जोड़ी गईं। स्टॉप। उस समय सरकार की जो नीति बनी वह यह थी कि हर किसी को शिक्षित बनाया जाए। स्टॉप। अधिक लोग शिक्षित होते गए कॉमा नौकरियाँ कम पड़ने लगी तो शिक्षा के साथ दस्तकारी का सीखा होना नौजवानों के काम आने लगा। स्टॉप। लेकिन दुनिया की बदलती तेज़ी के साथ छोटे कॉमा लघु उद्योगों व दस्तकारी पर बड़े उद्योगों की मार पड़ी। स्टॉप। बड़े उद्योगों और उद्योगपतियों से प्रतिद्वंदिता में आगे न निकल पाने के कारण छोटे और लघु उद्योगों तथा दस्तकारों का रोजगार ठप पड़ने लगा। स्टॉप। तब नौजवानों में इस बात की चेतना जागी कि वे अपनी रुचि के अनुसार रोजगार का चयन करें। स्टॉप। कुछ समय टाइपिंग कॉमा शॉर्ट हैंड सीखने का जोर रहा। स्टॉप। फिर कंप्यूटर युग आया। स्टॉप। कंप्यूटर युग में इलेक्ट्रॉनिक और संचार साधनों का पूरे देश में जाल बिछाया। स्टॉप। नौजवानों ने नए नए क्षेत्र में पैर जमाकर नए नए पेशे या रोजगार अपनाना आरंभ किया। स्टॉप। आज कैरियर की बाबत जानकारी कॉमा सुझाव कॉमा गाइडलाइंस देने वाले संस्थानों के बाजार बड़े शहरों में सज गए। स्टॉप। पेशे के चयन की जानकारियाँ देकर नौजवानों के नए नए क्षेत्र में उतारने का कार्य कुछ फीस लेकर ये संस्थाएँ कर रही हैं। स्टॉप। पेशे के चयन में सावधानी बरतें। स्टॉप। पेशा या रोजगार को बदलने की आवश्यकता हो तो बहुत मजबूरी हालात में ही बदलें और खूब सोच समझकर ही बदलें। स्टॉप। क्योंकि किसी एक प्रोफेशन में दो चार या पाँच साल लगा दिए जाएं तत्पश्चात नया पेशा अपनाया जाए तो श्रम लगाने वाले समय और धन की बर्बादी होती है। स्टॉप। पढ़े लिखे नौजवानों को अपनी रुचि की परख सर्वप्रथम करनी चाहिए। स्टॉप। रुचि की परख के बाद ही सोच समझकर रोजगार का चयन करना चाहिए। स्टॉप। इसके बाद परिवार की आर्थिक स्थिति पर भी निगाह रखनी चाहिए। स्टॉप। इंजीनियरिंग कॉमा डॉक्टरी कॉमा एमबीए कॉमा बीबीए क्षेत्र में सर्विस और स्वतंत्रता पेशा अपनाने में स्कोप आज भी है कॉमा पर आज उससे कहीं अधिक अच्छे स्कोप वाले रोजगार के साधन समाज में बिछे पड़े हैं। स्टॉप। ज़रूरत है रुचि को परखने की, परिवार की आर्थिक स्थिति को निगाह में रखने की तथा ज़माने की बदलती रफ्तार तरक्की के कारण सामने आ रहे नए नए रोजगार के बाबत जानकारियाँ एकत्र करने की। स्टॉप। प्रतियोगिता और होड़ के इस दौर में रोजगार के चयन के लिए आवश्यक है कि आधुनिक संसाधनों से जुड़े रहें। स्टॉप। इंटरनेट पर उपलब्ध रोजगार संबंधित नई से नई जानकारियों को एकत्र करें। स्टॉप। रोजगार समाचार पत्र तथा अन्य राष्ट्रीय समाचार में प्रकाशित पेशे और रोजगार के कॉलमों को देखते रहें। स्टॉप अपनी रुचि और सामर्थ्य का पेशा अपनाइए और जमाने की तरक्की के साथ खुद को शामिल कर लीजिए। स्टॉप पैरा पुराने वक्त में कबूतर झाड़ियों में अंडे देते थे कॉमा लेकिन वह अंडे सुरक्षित नहीं थे, उन्हें अन्य प्राणी खा जाते थे। स्टॉप तब कबूतरों ने चिड़ियों से परामर्श लिया और उन्हें घोंसला बनाने की सलाह दी। स्टॉप कबूतरों ने चिड़ियों से आग्रह किया कि वे ही उन्हें घोंसला बनाना सिखाएं। स्टॉप अगले दिन चिड़िया कबूतरों को घोंसला बनाना सिखाने आई। उन्होंने घोंसला बनाना शुरू किया। थोड़ी देर में ही कबूतर बोले, अरे यह काम तो बहुत आसान है, अब हम बना लेंगे। स्टॉप चिड़िया को वापस जाने को कहा। स्टॉप फिर कबूतरों ने घोंसला बनाना शुरू किया पर वे नहीं बना पाए। स्टॉप कबूतरों ने फिर से चिड़ियों को बुलावा भेजा। स्टॉप चिड़ियों ने आकर फिर से घोंसला बनाना सिखाया पर आधा ही बनाया था कि उन्हें फिर रोक दिया और कहा कि इतना तो वह जानते ही हैं, अब बना लेंगे। स्टॉप चिड़िया फिर वापस चली गई। स्टॉप कबूतरों ने फिर कोशिश की पर घोंसला नहीं बना पाए। स्टॉप कबूतर फिर से चिड़ियों के पास गए पर इस बार चिड़ियों ने आने को मना कर दिया और कहा कॉमा जिसे लगता है कि उसे सब कुछ आता है कॉमा उसे कुछ कोई कुछ नहीं सिखा सकता। स्टॉप घमंडी कबूतर आज तक घोंसला बनाना नहीं सीख पाए। स्टॉप किसी से कुछ भी सीखने के लिए अपने अंदर के घमंड को मिटाना जरूरी है। स्टॉप अगर पहले से ज्ञानी बनकर ज्ञान प्राप्त करने जाएंगे तब कुछ सीख नहीं पाएंगे। स्टॉप घड़े में पानी भरने के लिए उसमें पर्याप्त जगह का होना जरूरी है कॉमा भरे हुए घड़े में पानी डालेंगे तो वह बाहर ही गिरेगा। स्टॉप पैरा। आजकल सेवा शब्द साधारण और घिसा पिटा हुआ प्रतीत होता है कॉमा किंतु यह बहुत महत्वपूर्ण एवं ठोस काम है। स्टॉप सेवा का अर्थ है यीशु का अनुसरण करना कॉमा जिन्होंने थोड़े शब्दों में अपने जीवन का सार प्रस्तुत किया। स्टॉप वे सेवा कराने नहीं कॉमा बल्कि सेवा करने आए थे। स्टॉप अतः यदि हम यीशु की सेवा करना चाहते हैं कॉमा तो हमें उसी मार्ग पर चलना पड़ेगा कॉमा जिस पर वे चले स्टॉप यानी सेवा का मार्ग स्टॉप प्रभु के प्रति हमारी निष्ठा सेवा के लिए हमारी तत्परता पर निर्भर है स्टॉप इसके लिए कीमत चुकानी पड़ती है स्टॉप जैसे जैसे दूसरों के प्रति हमारी चिंता और उदारता बढ़ती है कॉमा हम अंदर से उतना ही यीशु के समीप होते जाते हैं फुल स्टॉप।